संयम व्यवहार का तप। जब मनुष्य अपने ही भीतर विचारों में मनन की प्रक्रिया के द्वारा अपने भीतर अंतः संग्राम छेड़ता है, अपने आप से लड़ता है, अपने आप से जूझता है, अपनी पुरानी धारणाओं को, पुरानी मान्यताओं को, पुराने विश्वासों को भीतर चुनौती देता है, तो यह है व्यवहार संयम का तप। और जब इससे निकलता है शुद्ध होकर के, विचारों में विस्तार आता है, our horizon expands, we are no more limited, no more confined, तो क्या कहा जाए? यह कहा जाए कि व्यवहार संयम के तप का प्रसाद मिल गया। मनुष्य की सोच में परिशोधन और विस्तार ही व्यवहार संयम का तप है। इसका हमारे जीवन में अनेकों परिस्थितियों में इसका हमारा सामना होता रहता है। एक आध परिस्थिति के विषय में मैं अवश्य यहां पर कहना चाहूंगा। <clears throat> मान लीजिए छोटे-छोटे उदाहरण के माध्यम से बड़े-बड़े तथ्य को समझने में सहजता होती है, ताकि शब्दों तक सीमित ना हुआ जाए। छोटा सा उदाहरण जो हमारे सबके जीवन के साथ लगभग चलता है, बहनों के साथ, माताओं के साथ भी चलता है, बच्चों के साथ भी है। हम गाड़ी चला रहे हैं, अचानक सामने वाले ने ब्रेक लगा दी, हमारी गाड़ी उसकी गाड़ी के साथ भिड़ गई, उसका पीछे का बोनट, हमारा आगे का बोनट, जो भी कहा जाता है उसे कवर, जो भी है, बम्पर, वो डैमेज हो गए। सिचुएशन नंबर वन, हम गाड़ी से उतरते हैं और हम कहीं ना कहीं वास्तविक स्वार्थ से पूरित हैं, अंदाजा लगाते हैं क्लेम इंश्योरेंस ने देना है, गलती अब किसी भी हुई हो, हो सकता है उसके अचानक ब्रेक लग गई हो, हो सकता है सामने कोई और पदार्थ आ गया हो। हल्का सा विश्लेषण करते हैं, अपने अपने घर को रवाना हो जाते हैं, ये मानते हुए कि नहीं यहां खड़ा होना ठीक नहीं। सिचुएशन नंबर टू, हम गाड़ी से उतरते हैं, उसकी गाड़ी छोड़ अपने को देखते हैं और उसके बाद आमदा हैं कि इसने ब्रेक ऐसे लगाई तो लगाई कैसे। हम चाहते हैं कि आज ही यही फैसला होना चाहिए, न्याय का पूरा संविधान आज इसी पटल पर खुलना चाहिए और उसमें हम दो दो हाथ तक की सीमा पर जाने को तैयार हैं। टेलीफोन कोई और तीसरा देखने वाला मिला देता है, पुलिस कंट्रोल रूम से वैन आ जाती है और उसके बाद स्थिति यह हो सकती है कि वो घटना, जैसा कि मैं अनेक घटनाओं को जानता हूं, वो घटना दिनों, हफ्तों, महीनों तक भी जा सकती है। सिचुएशन नंबर थ्री, आप पूरी तरह संयमित हैं, पूरी तरह विवेकी भाव से व्यवहार संयम के तप के अंतर्गत उतरते हैं, मूल्यांकन करते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, इंश्योरेंस से मिलना है, चलते हैं। लेकिन सामने वाला मानने को तैयार नहीं है, वो आमदा है। आप उसको समझाने की चेष्टा करते हैं कि साहब झगड़ा से करने से क्या फायदा है, इंश्योरेंस ने क्लेम देना है, छोटे मोटे लग गई लग गई, हो गया होगा आपसे किसी से, अब उसको हम सफाई में नहीं जाते, चलते हैं। आप भी अपना समय बचाइए, कहीं और लगाइए, आपका समय, ऊर्जा और ध्यान और कहीं लगेगा। वो समझने को तैयार नहीं है। क्यों?
क्योंकि उसने डेविल्स काउंसिल को भाड़े पर कर रखा है। वो मानने को तैयार नहीं है, वो युद्ध के लिए आमदा है। तो क्या करें? मेरा मानना है कि ये सिचुएशन, ये अवस्था उस सौ प्रतिशत में से वो पाँच प्रतिशत की है जहाँ कोई पिछला भुगतान होने के लिए सामने आ गई है, तो फिर उसका सामना करना चाहिए। क्या उस वक्त वहाँ पर हम लोग फिर उसी तरह बने रहें? नहीं, उसका यथोचित सामना करना चाहिए। लेकिन मूल मर्म पीछे एक ही रहे कि जितनी जल्दी हो सके इससे हम बाहर निकलें। सामना करते हुए भी उन्हें उस समय पिटने, उसमें पिटना ठीक नहीं है, वो न्याय नहीं है, वो मेरे हिस्से का न्याय नहीं है। उस समय फिर सामना करना होगा, ये मान के कि ये सौ में से पांच प्रतिशत वाली घटना आ गई है, यहां से हटना भी मुश्किल हो रहा है और ये असुर भी सामने भिड़ने को तैयार है, इसके सींग मेरे पेट में आने को तत्पर हैं, अब मुझे कुछ ना कुछ करना होगा। उस समय आत्मरक्षा के लिए जो कुछ भी संभव है किया जाए, फिर भी अंतोगत्वा एक विचार हमारे भीतर सतत बना रहे कि जितनी जल्दी हो ये समाप्त हो। घर से प्रातःकाल निकलने का समय है, पत्नी से झगड़ा हो गया या ऑफिस पहुँचते किसी कुलीग के साथ बहुत तीक्ष्ण वार शब्दों का मिल गया, ऐसा लगा किसी ने सौ हरी मिर्च का सत्व एक्सट्रैक्ट निकाल के मुँह में डाल दिया, तन बदन जल गया, पानी पानी निकल गया पूरे शरीर में से, रोम रोम फूट रहा है, जल गया मनुष्य भीतर। सिचुएशन नंबर वन, झेल जाओ, झेल जाओ। जब झेलने की कोशिश करोगे तो डेविल काउंसिल सबसे पहले आकर के कहेगा, तुझ जैसा बुजदिल जिंदगी में नहीं देखा मैंने, कर क्या रहा है, हाथ से मौका जाने दे रहा है, लगा दो हाथ, लेकिन झेल जाओ। सिचुएशन नंबर वन, आप झेल गए, आपने परिस्थिति को और आगे बदतर होने से पूरा बचा लिया और शांति काल में चर्चा के लिए विषय को टाल दिया। चर्चा जरूर करनी है, चर्चा नहीं छोड़नी, लेकिन शांति काल के लिए जब वो भी सुनने की प्रारूप में हो। सिचुएशन नंबर टू, आप सुनने को तैयार नहीं हुए, आपके भीतर अग्नि लगी, आग लगी और आप हो लिए दो दो हाथ, तो परिस्थिति फिर महीनों पर जाएगी और महीनों पर नहीं जाएगी, हो सकता है सदा सदा के लिए रंगी जाए। क्यों? क्योंकि दोनों ओर से फिर एक दूसरे के लिए एक ही प्रसाद आएगा, कुचक्र, कॉन्स्पिरेसीज। कहीं ना कहीं अब इससे हमने बदला लेना है और बदला कभी एक बार से समाप्त नहीं होता। It has its own perpetuating effect, it is a perennial flow जो कभी रुकता नहीं, अविरल है, बहता चला जाएगा। और क्या लेगा आपसे? आपके समय, आपकी ऊर्जा, आपका ध्यान, जो ईश्वर ने आपको दिया था अपने जीवन के बड़े लक्ष्य प्राप्त करने के लिए। बड़े लक्ष्य माने स्वर्ग या मोक्ष? No, I don't believe in all that. बड़े लक्ष्य माने इस पृथ्वी पर मेरा होना कोई अच्छा साकार हो, सार्थक हो, मेरे द्वारा इस पृथ्वी पर कुछ सुंदर योगदान हो, मैं उपलब्धि परक बन सकूँ, कम से कम यहाँ आया हूँ तो राशन कार्ड तक सीमित होकर ना जाऊँ, ये जीवन का उद्देश्य है। लेकिन इसे प्राप्त करने के लिए समय, ऊर्जा और ध्यान को बचाना होगा।
समय, ऊर्जा और ध्यान को खाने वाला सबसे बड़ा राक्षस है व्यवहार असंयम। व्यवहार असंयम सबसे बड़ा असुर है। इसका समाधान क्या है? ये तो इसके प्रारूप की बात हुई, ये इसके स्वरूप की बात हुई। हम लोगों ने अवस्थाओं को देखा, सिचुएशन को देखा। इसका समाधान क्या है? इसका समाधान अनेक हो सकते हैं, अनेक। किसका, किसी का बायोलॉजिकल इफेक्ट हो सकता है, किसी का साइकोलॉजिकल इफेक्ट हो सकता है, लेकिन मैं अध्यात्म की दृष्टि से दो ही समाधान देता हूं, क्योंकि अध्यात्म की दृष्टि से from the contribution of Indian ethos to the management of self और सेल्फ डेवलपमेंट, दो ही इसके समाधान बहुत हैं। पहला तो एक कि अपने जीवन के महान उद्देश्य को गहरे रूप में आत्मसात करके सदा याद रखा जाए। Not this is very difficult. Why it is difficult? ये हो नहीं सकता कि घर में छोटी-छोटी बात, कपड़े इधर-उधर रख दिए, जूते उतार के इधर-उधर रख दिए, इन छोटी-छोटी बातों के समय जीवन लक्ष्य याद नहीं रखे जा सकते। It's for petty affairs of your life, it's absolutely impossible to always remember. ये हो नहीं सकता कि गले में एक इस प्रकार का बैच पहन करके रखें जो हर घड़ी दिखता रहे। गाय को, जब छोटी गाय या बड़ी गाय को जब रोकना हो कि भाग ना जाए, तो क्या करते हैं, उसके गले में एक लकड़ी का टुकड़ा डाल देते हैं, जिससे वो जैसे ही भागेगी तो उसके घुटने उस लकड़ी से टकराएंगे। वैसे तो it's sort of animal cruelty, लेकिन ऐसा मैंने देखा है कि लकड़ी का टुकड़ा जैसे आमतौर पर किसी चारपाई का पाया डाल देते हैं, वो जैसे गाय भागती है वो पाया टकराता है घुटनों से, तो वो बेचारी चलना शुरू कर देती है, भाग नहीं पाती है। ले अब वैसा पाया अपने गले में लटका करके तो हम जीवन का संचालन नहीं कर सकते, हर घड़ी लक्ष्य याद रखा जाए। This is not possible even. लेकिन एक बात मेरा मानना जरूर है, वो क्या, होली के उपलक्ष्य में चर्चा हो रही है तो मैं रंग की बात करूंगा। अगर गहरे रूप से मनुष्य की भीतर दृष्टि रंगी हुई है कि मुझे हर प्रया-, हर भरसक के प्रयास करना है कि मेरा समय, मेरा ध्यान, मेरी ऊर्जा बचे, अगर ये दृष्टि रंगी हुई है तो जीवन लक्ष्य को हर घड़ी याद रखने की जरूरत नहीं। आपकी प्रकृति ही ऐसी बन जाएगी, आप स्वतः इस प्रकार के बन जाएंगे कि आप कोई भी अवस्था ऐसी नहीं आने देंगे, चाहे वो कार का ट्रैफिक में टकराना हो, चाहे वो आपके बेटे का किसी ऐसी लड़की से विवाह हो जो अंतरजातीय हो, चाहे आपकी रिश्तेदारी में आपकी आवभगत में हुई कमी हो, चाहे आपका अपनी पत्नी से कोई मसला हो, चाहे ऑफिस में किसी कुलीग के साथ लेन देन हो, चाहे अपने कंपटीटर के साथ दो दो हाथ होने की बात हो, कोई भी कारण क्यों ना हो, आपके भीतर अगर आप रंगे हुए हैं, ऐसी होली के रंगों से रंगे हैं जहां मूल औचित्य के लिए समय, शक्ति और ध्यान को बचाना है, तो आपका पहला इंस्टिंक्टिव बिहेवियर, क्योंकि मनुष्य का नियंत्रण शांति में तो बहुत होता है अपने व्यवहार के संचालन में, इंस्टिंक्टिव बिहेवियर पर निरंतर नहीं होता, क्योंकि क्रिया की प्रतिक्रिया बहु कुत्ते की तरह जाती है एकदम से। इंस्टिंक्टिव बिहेवियर के स्तर पर हम बहुत सारे ऐसे मसले जो बिगड़ सकते थे उन्हें रोक सकते हैं, मुंडेर से वापस आ सकते हैं कि कूद ना जाएं। और उस मुंडेर से वापस आने के लिए मुंडेर को ऊंचा करना आवश्यक है, और ऊंची मुंडेर करने का तरीका एक ही है, एक बार गहरा मनन कर लिया जाए कि मेरे जीवन का वास्तविक उद्देश्य क्या है, what is the prime objective before me in my life, चाहे वो मेरा कैरियर है या कुछ भी क्यों ना है। तो क्या होगा, आपके द्वारा अगर गलती होगी भी तो हर घड़ी प्रयास रहेगा, now it must end here, come on let's be out of it now, हो गया, बहुत हो गया, कम कम ऑन, चाहे मेरी गलती थी किसी की थी, ये बाद में देखेंगे, okay I am sorry, okay it's over, it's over from my side, खत्म हो गया। तो क्या होगा, जीवन आगे बढ़ जाएगा, जीवन के महत्वपूर्ण लक्ष्य सध जाएंगे। नहीं तो सारी सारी रात मनुष्य सपने में भी अपने बदले चुकाता रहता है। वो सब कुछ जो किसी के सामने उस समय नहीं बोल पाया था, भीतर भीतर उसका पूरा का पूरा री इनैक्टमेंट करता है, उसकी पिक्चर चलाता है। मैं ऐसे बोल देता हूं, मैं ऐसे कह देता हूं, उसको सामने आ जाएंगे, and we keep on getting into, we get engrossed into it, we get intertwined into it. उससे बाहर आने का तप है व्यवहार संयम, जहां मूल लक्ष्य से हमें प्रेम करना है। दूसरा अध्यात्म का सूत्र, दूसरा सूत्र, दूसरा सूत्र यह है जो ऋषियों ने बहुत सुंदर दिया है, दूसरों से आशा और उपेक्षा की सीमा तय करना। व्यवहार असंयम के सबसे बड़े कारणों में से यह भी एक बहुत बड़ा कारण है कि हम दूसरों से आशा और उपेक्षा की सीमा रोज आगे बढ़ाते चले जाते हैं। मुझे किसी मेरे <clears throat> बहुत ही प्रिय मित्र ने बताया था कि जैसे भारत पाकिस्तान के बीच एलओसी होती है, वैसे ही खेती में एक किसान की जमीन और दूसरे किसान की जमीन के बीच की मुंडेर होती है, वो भी एलओसी ही होती है। और अगर आप अपनी जमीन पर ध्यान नहीं देते या कोई अन्य आपकी जमीन पर ध्यान देने वाला वहां नहीं है, तो क्या होगा, जो साथ वाला किसान है वो हर साल चार चार फुट या दो दो फुट या एक एक फुट हल जो है वो आपकी जमीन में चलाना शुरू करेगा, आपकी जमीन जाती रहेगी। ये क्यों? ये इसलिए क्योंकि उसका स्वार्थ उस समय उसको यही दिखता है, संकीर्ण स्वार्थ, सामने तो ये है नहीं, चलो एक हल हम और चला देते हैं। मनुष्य की दूसरे मनुष्य से आशा और उपेक्षा इसी हल की तरह है। हम जब दूसरों से अपेक्षा करने के लिए, उपेक्षा, सॉरी उपेक्षा नहीं, अपेक्षा करने के लिए एंटिसिपेट करते हैं या हम एक्सपेक्ट करते हैं, जब हर बार किसी सामने वाले से हल एक एक कदम आगे बढ़ाते जाते हैं तो क्या होता है, द्वंद्व शुरू हो जाता है। We start expecting more and more out of the others for our own personal comfort.
Our own personal accommodated, इतना तो मुझे वो अकोमोडेट करेगा ही करेगा, अरे कैसे नहीं करेगा, उसको तो मुझे इतना अकोमोडेट करना ही पड़ेगा। उस अकोमोडेशन में हम हल कई बार उसकी जमीन पे भी लगा देते हैं। जब हल किसी और की धरती पे लगाना शुरू करते हैं तो एलओसी पर झगड़ा होगा ही होगा। व्यवहार असंयम का सबसे बड़ा कारण है दूसरों से आशा और अपेक्षा की सीमा का तय ना होना। यह सूत्र है कि निर्धारित दायित्व से किसी को पीछे हटने मत दो, निर्धारित दायित्व से पीछे किसी को हटने मत दो और उसके आगे अपनी आशा अपेक्षा को फटकने मत दो। अगर उससे आगे हमने अपनी आशा अपेक्षा को फटकने नहीं दिया तो क्या होगा, व्यवहार असंयम के कारण कम होने शुरू हो जाएँगे। Where we come out to expect too much from others, निराशा जन्म लेना शुरू करती है और निराशा की अभिव्यक्ति व्यवहार के असंयम में ही होनी शुरू होती है। तेरे से मुझे ये आशा नहीं थी, इतना नहीं कर सकता था, इतने के लिए मरा जा रहा है, अच्छा मर गया, जा मर रहा है, आदमी है कोई, इतना नहीं कर सकता मेरे लिए, क्या कहा जी मैंने इतनी सी बात कह दी तो, है मैंने इतनी सी बात कही और सामने से जवाब दे दिया, इसकी मैं इतनी बड़ी बड़ी सुन जाता हूं, कुछ नहीं बोलता हूं। वहां सीमाओं को तय करना जरूरी है, चाहे बच्चे शादीशुदा हो जाएं या बच्चे कुंवारे हों या आप कंपनी में काम करते हैं, कहीं भी कार्यरत हैं, दूसरों से आशा और उपेक्षा अगर हम तय कर दें, निर्धारित दायित्व से पीछे नहीं हटने देना। इसका अभिप्राय यह नहीं है कि किसी का निर्धारित दायित्व है उसमें डिस्काउंट दे देना। उसमें डिस्काउंट देने का मतलब तो यह है कि हम कहीं वो अर्जुन बन गए हैं जो कृष्ण का संदेश सुनने को तैयार नहीं है। नहीं, जब कृष्ण अर्जुन से कहता है धर्म की रक्षा के लिए अर्जुन गांडीव उठा, धर्म की रक्षा का तात्पर्य कभी भी यह नहीं हो सकता हिंदुत्व की रक्षा करनी है। धर्म की रक्षा का तात्पर्य यह है कि जो निर्धारित दायित्व हैं, those prescribed duties, those mandatory obligation that must be dispensed by you, उससे पीछे नहीं हट सकते। उसके लिए तो हम आपके सामने भी आके खड़े हो सकते हैं, यह आपका कर्तव्य था, आपको करना पड़ेगा। ये रोग भारत में अगर ना पैदा हुआ होता तो राष्ट्रीय स्तर पर अवमानना ना होती। निर्धारित दायित्व से पीछे नहीं हटने देना और उससे आगे की आशा अपेक्षा नहीं करनी, ये मनुष्य अगर गहरे रूप से समझ जाए तो व्यवहार असंयम का तप सध सकता है। दो समाधान याद रखने हैं। अपने जीवन के महत्वपूर्ण लक्ष्य को बिसराना नहीं, उसके द्वारा अपना पूरा अंतःकरण आद्योपांत रंग डालना है, ताकि हर परिस्थिति में, हर अवस्था में हमारा इंस्टिंक्टिव बिहेवियर उस रंग से रंगा हो, उस होली के रंग से रंगा हो। वही वास्तविक धर्म की रक्षा है। धर्म रक्षा का अर्थात किसी हिंदुत्व नाम की रक्षा नहीं है। धर्म रक्षा अर्थात मैं अपने निर्धारित दायित्वों की पूर्ति करते हुए उपलब्धियों को प्राप्त हो सकूं, अपने टारगेट, प्रिस्क्राइब टारगेट से अचीव करूं, वो धर्म की रक्षा है। और ये हमारी नव संतति को ये नए अर्थ देने होंगे, अन्यथा जैसा कि टेलीविजन पर एक ब्रॉडकास्ट आने वाला है, हो सकता है आने वाले समय में हमारे बच्चे ये प्रश्न खड़ना शुरू कर दें, पंडित जी क्यों श्राद्ध करवाते हो हमसे अपने पूर्वजों का? उन्होंने श्राद्ध करवाने योग्य क्या किया? मूढ़ मान्यताएं हमें दे गए। मूढ़ मान्यताओं को बदल करके अच्छी धारणाओं को नव संतति के लिए स्थापित करना ही नव सृजन है, ताकि हम श्राद्ध के पात्र रह सकें। धन्यवाद।